Hi guys, welcome to back my channel. कैसे आप लोग? आई होप कि सब खैरियत से होंगे। तो बहुत आसान सी रेसिपी आज है कबाब बनाने की। पैन और कुकर का यूज़ करूँगी मैं। आपको इंशाल्लाह ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी और कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख के बताइएगा कि ये रेसिपी कैसी लगी आपको। तो मैंने लिया है हाफ़ के जी मटन, बोनलेस है ये, इसे पानी से अच्छी तरह वॉश कर लिया। कोकोनट पाउडर, चना दाल, रेड चिली पाउडर, ये प्याज और लहसुन को मैंने फ्राई कर लिया पहले से। अब कुछ स्पाइसेस हैं, cinnamon stick, black cardamom, green cardamom, star anise, clove, ज़ीरा, सफ़ेद ज़ीरा, काला ज़ीरा, red chilli, coriander leaves, black pepper. अब ये मैंने लिया है इसमें कबाब का मसाला, इसका बहुत अच्छा सा टेस्ट आ जाएगा। अब सारे मसाले को मैं रोस्ट कर लूँगी इस तरह से। मसाले हमारे देखिए रोस्ट हो चुके हैं। कलर इसका नहीं ज़्यादा लाल करना है। अब इसे सबको ग्राइंडर में डाल के पीस लेंगे। अब कुकर में मैं बोटी को सारे रख दूँगी। कुकर में बहुत आसान तरीके से ये गल भी जाएगा, इसमें पपीते की ज़रूरत नहीं। अब मसाला सब इसमें ऐड कर देंगे। इसमें से हाफ़ मसाला मैं ऐड करूँगी। Coconut powder, red chilli powder, salt, taste के हिसाब से आप साल्ट इसमें डालें और ऑयल डालूँगी इसमें। डाल के कुकर में मैं डाल दूँगी। इसमें पानी नहीं डालिएगा, बिल्कुल सूखा सा रहेगा। अब इसे गला लूँगी कुकर में। गल गया है ये देखें, रेडी हो गया। अब रूम टेम्परेचर पे इसे रख दे, ठंडा हो जाए। उसके बाद हाथ से इसमें हाथ में तेल लगा के फिर हाथ से इसको शेप दें कबाब का, जिस जो भी शेप आप देना चाहें इस तरह से बना लें। फिर पैन में मैं इस सैलो फ्राई करूँगी हल्का हल्का। जब भी दिल करे आप कबाब घर पर इस तरह से बनाएं, बहुत आसान है, पपीते का भी झंझट नहीं और कुकर में तो जल्दी बन जाएगा। ये देखिए कबाब रेडी है। और इसी तरह से आप बना के कुक फ्रीज़र में भी रख सकते हैं। कभी भी गेस्ट आए तो आप इसे फ्राई करके आसान है देना, बना के दे दिया। अब रेडी हो गया कबाब, आप भी इंजॉय करें, कबाब खाएं। तो इंशाल्लाह आपको यह रेसिपी पसंद आने वाली है। हमारी वीडियो अगर आप फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आपको फर्स्ट टाइम मिले। लाइक और कमेंट ज़रूर करें। ये मैंने डिनर पे बनाया था, जीरा जीरा राइस बनाया मैंने साथ में। और ये रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर लिख के बताइएगा। इंशाल्लाह फिर मिलते हैं एक अच्छे से वीडियो के साथ। Thank you for watching my video.